जन अधिकार पाटी के अध्यक्ष और पूर्व सांसद पप्पू यादो से जुड़ी इस वक्त की बड़ी और ताजा खबर आपको बता रहे हैं पप्पू यादो जो 32 साल पुराने अभ़रन के केस में इस वक्त जेल के अंदर हैं जिनका दर्भंगा के DMCH में इलाज चल रहा है उनकी तरब से आज मध्यपूरा की निचली अदालत में जमानत की अरजी लगाई गई थी लेकिन मध्यपूरा ACJM की कोट ने उनकी जमानत को नामंजूर कर दिया है अरजी को खारिज कर दिया है और सेसन कोट में अपील करने के लिए कहा है जिहां इस वक्त जो बड़ी खबर मधे पूरा से आ रही है वो ये कि पपू यादो की जमानत अरजी पर ACJM कोट ने उन्हें राहत नहीं दी है इसके पहले पटना हाई कोट ने वर्चूल मोड में पपू यादो की जमानत पर सुनवाई करने से इंकार कर दिया था पपु यादव के गिरबतारी के बाद उनके वकीलों की तरप से पटना हाइकोट में अपील की गई थी और मेंसन किया गया था कि इस मामले पर सुनवाई की जाए लेकिन हाइकोट में इसे बेहत जरूरी मामला नहीं मानते हुए सुनवाई करने से इंकार कर दिया था और अब पपू यादव जब मधेपूरा की निचली अदालत में गए हैं ACGM कोट में तो उनकी जमानत पर एक बार फिर उन्हें जटका लगा है और अब सेसन कोट का रुख मधेपूरा के सेसन कोट का रुख करना होगा पपू यादव को हमारी जो बात हुई है पपू यादव के वकीलों से उन्होंने कहा है कि अगले एक से दो दिन में पपू यादव की तरब से जो जमानत की अर्जी है वो सेसन कोट में दाखिल की जाएगी और पपो यादो के खिलाब जो ये बरसों पूराना मामला है उस मामले में उन्हें राहत मिल जाएगा इसकी उमीद जो है वो जताई है वकीलों ने उन्होंने कहा है कि हमें कोट पे पूरा भरोसा है कोट पपो यादो के साथ न्याए करेगा लेकिन आज जो मामला हुआ है व पप्पू यादो को राहत नहीं दी और अब पप्पू यादो को सेसन कोट में अपील करना होगा जमानत के लिए सेसन कोट में अपील करने से पहले वकील पूरी तयारी कर लेना चाहते हैं और यही वज़ा है कि इसमें एक से दो दिन का वक्त लग सकता है संभव है कि अगर कि सनिवार तक अपील हो जाती है तो फिर इस पर सुनवाई हो जाएगी अगर ऐसा नहीं होता है तो अब मामला अगले हपते तक खिज सकता है इसकी संभावना से भी इंकार नहीं किया जा सकता है तो पप्पु यादो के चाहने वालों के लिए उनके फैंस के लिए उनके पा पप्पू यादव की जमानत याची का पर राहत नहीं मिली है और अब उन्हें मध्यपूरा सेसन कोट का रुख करना होगा पप्पू यादव फिलहाल DMCH में अपना इलाज करा रहे हैं उन्हें कई तरह की बीमारियां हैं लेकिन राहत कम मिलती है इस पर सब की नजरे टिकी ह आर कोशीर gार्ख में मध्याद ग्राछ का बक्री बीमारियां का biggest अक्राद की शरे इस थे tension नहीं है वेशभ का येश़ fiost